हेलो दोस्तों वेकम डू कॉमर्स नेशन यहां विक कॉंफिदंस दोस्तों माई नेम इस अमन विकॉम एमकॉम पासवार्ट फॉर्म बेच्चु ए नेट जयाएव कॉरिफाइड दोस्तों आज हमें डिसकन्स करेंगे अपने बनाये सिंदो इनिशिटी एमकॉम इंटेंस के स स्टाटिस्टिक्स के सियवस के बाए में कि आपका स्टाटिस्टिक्स से क्या क्या पूछता है और किसकी चैप्टर से कोशन पूछता है तो चाहिए अपने टॉपिक पर आते हैं सीद्धे सबसे पहरे यह रिखिए आपके यह स्टाटिक्स का सियवस है तो सबसे पहरे इनसे आपका question पूछ सकता है एक दो कुछन इनसे आ जाता है कभी-कभी ठीक है उसके बाद Statical investigation यह क्या होता है कितनी तरह से मुलग Statist का investigation करते हैं method आप से पूछता है उसके बाद method of investigation देखिए यहां पर आपका आई गया method of investigation application उसके collection of data हमें डेटा को कितने तरह से करते हैं प्रामेर डेटा सिकने डेटा क्या होता है और भी डेटा होते हैं उनको कैसे करते हैं उनसे question और उनकी features से question पूछता है ठीक है फिर editing of character data इससे question नहीं पूछता है अब आपको see बस में है तो उसको पाय के जाना होगा ठीक है उसके classification and tabulation जो हमें data को correct किया था उसको कैसे classify करेंगे और कैसे tabulation form में रखेंगे इससे भी कभी कभी question आ जाता है अबर इतना important topic नहीं है ये ठीक है question of center tendency दो इससे question आएगा आएगा confirm रहता है mean median mode इससे आप से पूछ देगा कि discrete इससे क्या होती है इसके फीचर से question बूस्ता है इसका formula क्यों होता है ठीक है उसका skewness skewness की meaning से question बूस्ता है कि ये skewness होता क्या है ठीक है दोस्तों जिनको भी लगता है statistics बहुत क्रीन सब्जेक्टर मैं उनको बता दूं कि statistics अगर आप पायेंगे तो जितने भी इसके question होती है आप सबको करके आएंगे ऐसा होने सब्सक्राइब करके आएंगे क्योंकि इसमें आपको कुछ भी समझना नहीं है आपको उठाके मगप करना याज करना एक वड़ ठीक है तो मैं आपको बता भी जाओ कि क्या क्या पारना है आपको ठीक है कि सीधे formula पूझता है कि ये formula है कि नहीं है चाला आपको option देगा ठीक उसके अग्यसन नमबर से question भी आता है बहुत पार आया भी हूआ है कि index number क्या होते हैं इन्होंने क्यों रोगा index number दिये हुए है ठीक इससे question बुस्ता आपका इंट्पोश्य इसके इसके तरह ने डिया हुआ है तो डोदो आपका इक चप्टर बचा हो यहां पर दोस्तों कि business forecasting क्या होता है यह असान जो भी को कुछ नहीं पूछा आस तक पर इसका मतलब यह नहीं यह की question नहीं पूछेगा आपको पार के जाना है ठीक है उसका दोस्तों हम देखते हैं यह hypothesis testing मैंने आप एक एलक से topic लिख दिया है आप करेंगे सार यह तो हम दोने देखा ही नहीं जाना यह नहीं पगा नहीं तो दोस्तों यह के semester में होता है बट बेच्चु जो है इससे question put up करेता है कि यह hypothesis testing होता क्या है आपके आपको become की books में यह topic नहीं दिखाई देगा बट अगर आप आपकोम की books रेखेंगे तो वहां पर आपको topic दिखाई देगा उसमें से कभी कभी question आ रहता है कि hypothesis testing क्या होता है इसके रवा कुछ test है T test F test Z test इनके question पूछ रहता है तो यह सब कुछ आपके hypothesis में ही एक तरह से आ जाएगा ठीक है तो दोस्तों यहां पर हमने अपने statistics का पूरा से यह बस रेख रही आए अब हम लोग थुआ सा एक topic में आपको पता देया हूं कि जिसको आपको फायदा हो जाए उससे ठीक है सबसे पहले तो यह लेकिए यहां पर father of modern statistics and experimental design यह पूछता है experimental design तो आपको यह यहां रखना है कि modern statistics ठीक है आपका यह काम है कि कौन old statistics का फाज़ा है आपको खुछ से पता करना है ठीक है उसके बाद दिखिए 1892 तक यह आपको यहां रखना है कभी यह भी खुबूज रता है ठीक है तो दोस्तों आपका आज m.com इंटेंस क इस टीक है एक दोस्तों और बच्चे वह बहुत बहुत ज़्यादी अप्लोड हो जाएंगे और इसका अपको पीडियाफ चाहिए तो आप जाके हमारी टाइगाम चैनल से जॉइन कर सकते हैं जिसका यह इंक आपको डिस्क्रिप्शन में दिया गया है ठीक है ठीक है तो ज बचलड चैनल से लडाता लाईट morning भ契प जाके है उइन को जाईबको टूब lumiera बचल शु안-बलार इन कर सकता है फाल चाहिए घर बचसा रगलड़ है तो जय乾। आपको जाएंगरॹ तान जजिए कर सकता है ठीक है सलबकों चैनल से जाजवः कर और नचेशन में